पुद्गल की बारें बताएगा सुथ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ् बगवान बुद्द ने कोसर राजा को बताया महाराज, इस दुनिया में चार प्रकार की लोग दिखाई देता है, वो चार लोग कोन है, पहला है अंदकार से अंदकार की और जाने वाले ब्यक्ति, दुसरा है अंदकार से प्रकास की और जाने वाले ब्यक्ति, तिसरा है प्र प्रकास से अंदकार की और जाने वाले ब्यक्ति, छोता है, प्रकास से प्रकास की और जाने वाले ब्यक्ति, पुन्योन महाराज, अंदकार से और अंदकार की और जाने वाले ब्यक्ति कैसा है? एसा है, अंदकार मतलब इस दुनिया में कोई-कोई लोग है, नीच परिवार मे जनम लिया, गुलगुलिया के परिवार में जनम लिया, ठोइलेट पेकाना दोने वाले परिवार में जनम लिया, नीच परिवार में, नीच जात में जनम लिया, बहूत गरीब हैं, कान पान बहूत मुश्किल से मिल जाता है, दुखी से जीवन बिताते हैं, वो खुरूब भ है ठेड़ा भी है सारी ठेड़ा है निरांतर बिमार है बहुत बिमार है या तो फिर अंदा है या तो फिर लंगड़ा है या तो फिर लाकवा मार दिया है आच्चे तरह कान पान नहीं मिलता है, कपड़ नहीं मिलता है, इदर उदर जाने के लिए गाड़ी नहीं है, सेंट, क्रेम, खुच नहीं है, बाल में लगाने वाले सेंपु नहीं मिलता है, सेंपु चोर दो, एक साबुन नहीं मिलता है सस्तावाला, एक माला नहीं है, सोना कभी चुया तक नहीं, रहने का जगा नहीं है, मुश्किल से रहन रहता है, कम से कम, प्रकास पाने के लिए एक बात्ती भी नहीं है, एसे रह के, एसे ये कौन सा जनम है? अंदगार जनम है, एसे रह के, क्या करता है? सरीर से पाप करता है, एसे गरीब होके, हक्त्या करता है, चोरी करता है, वेविचार करता है, वानी से पाप करता है, जूट बोलता है, चुगली करता है, गाली देता है, फल्त बात करते रहता है, मन से पाप करता है, यानि के, क्रोस गुस्सा करता है लोब लालज करता है गलत मार के पे जाता है वो ब्यक्ति सरीर से पाप करके वानी से गलत विवहार करके मन से गलत विचार रखे वो मरने के बाद नरक में जनम लेते है यह ऐसी बात में एक आदमी है यह आदमी अंदकार से और अंदकार के ओर जाता है अंदहिर जागा से वो कहा जाता है और अंदहिर में चल जाता है खत्रे से और खत्रह में चल जाता है महाराज फुषको शीरिफ यही उदाहरं काफी हैं है वो ब्यक्ति है अंदकार से अंदकार के ओर जाने माली ब्यक्ति इसलिए दिखाई देता है नीच लुग सबसे च करते हैं, सूवर को काता है, जूद्र को खोज के दोता है, और लीवर्घ काम करें पैसा, तो उसी पैसा शेकर नेकर जाता है भी ऐतला है और हमेशा गाली देते रहता है अब लोग देखे हूंगे हम तो बहुत देखे हैं महराज आंदकार से प्रकास के और के से जाता है एक आद्वी आंदकार जनम लिया मतलख वह इंसा नीच जात में चंडाल जात में कुलपत जात में गुलबुल्या का जात में घरीब जात में बहुत टोईलर पेकाना साफ करते उसी परिवर्म जनम लिया थता वह कैसा है कुरूप है वो खुदु है कुदु मतला सारी ठेडा हमेशा बिमार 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 उसको कभी भी सारी में लगाने के लिए सेंट नहीं मिलता है मुँ में लगाने के लिए क्रीम नहीं मिलता है रहने का जगा नहीं है, कम से कम गहर में एक बात्ती नहीं जला के राखने किएगी, ऐसा अंदकार जनम लिया, लेकिन ये अंदकार जनम लेकि क्या करता है? सरीर से पाप करता है एसे गरिब जनम लिया लेकिन ये आदमी जिमाग वाला है ये सरीर से अच्चा विवहार करता है वानी से अच्चा विवहार करता है यान की हत्या चोड देता है चोरी करना चोड देते हैं विवहार करना चोड देते हैं तता वानी से जूट बोलना चोड देते हैं चुगली नहीं करते हैं काथोर वाचन गाली नहीं देते हैं अल्तो पाल्तो बात नहीं ग्यान की बात बोलता है तता मन से क्रोध गुस्थ अनाफरत नहीं करता है लोब लालज नहीं करता है गरीब होते हुए भी दान देता है दान दे करके क्या करता है लोब लालज को काम कर देता है थाथा मित्या विश्वास पर मन लगाते नहीं है वह ब्याकती उसी प्रकार सरीर मन वानः से अच्चा आचरं करके अच्चा करम करके मरने के बाद देवताओं के पास सर्ग में जनम लेते हैं महाराज एक आदमी है वह आदमी जमीन में बैठके एक खुर्सी पे चाहर जाता है खुर्सी से गोड़ा पे चाहर जाता है या कि फिर गोड़ा का पीट से हाथ का पीट में चाहर जाता है हाथ का पीट से महल में चाहर जाता है महाराज ये आदमी के लिए यही उदाहर आदकार से प्रकास की उर जाने वादा समझना है प्रकास वह एकदम नीछे था लेकिन वह अच्छा आच्छरकारे का है पर घुडि और तोरा गोड तोरा गोड़ा पे आगया तो आज प्रांगा महारार प्रकास प्रकास जानते जाते ह। यहाँ एक आदमी है, वह उस्वह जय्हकों जनम लेते के संभावन्य गिर्वर्पति पारीवार में जनम लेते ह। महान, धनवान है, बहुत बड़ा संपा्त्ती है. जितना चाह उतना चोन आचांद है जितना चाह उतना धन संपत्ती, खेती, जमिन है, धन है, धान ने है वैसा परिवार में ये जनम ले लिया थता उसका सरीर भी सुन्दर है, खुप्चुरण उसका सरीर देख लिया तो कोई भी प्रसन हो जाता है अच्चा सुन्दर सरीर, तथा कान, कापड़ा, गाड़ी, सब कुछ है सारी में लगाने वाले सेंट है, मूँ में लगाने वाले क्रीम है, सारी में लगाने वाले बोडी लोशन है सारे चीज़ का कोई कमी नहीं है और बात्ती पुरा भरा हुआ है जितना चाहिए जला सकता है वो ऐसा घर द्वार है महल जैसा घर है वो ऐसा प्रकास की जनम पाया लेकिन सरीर से पाप करता है एस आमीर वो कि अच्छा कान पान रहन कानी पीने का घर में जनम लेकि क्या करता है वानी से पाप करता है मन से पाप करता है हाथ्या करता है चोरी करता है वेबिचार करता है जूद बोलता है चुगली करता है गाली देता है लोब लारच करता है ठाकता है दुसरों से ख्रोज महाराज वो आदमी एसे सरीर मनवानी से पाप करने के कारण मरने के बाद नरत में जनम लेते हैं, लेकर के बहुत दुख भोगते हैं महाराज एसी बात हैं, एक आदमी है, वो आदमी महल से हाती का पीट में उतर जाता है, वो हाती का पीट में से गोड़ा का पीट में उतर जाता है, गोड़ा का पीट में से कुर्सी पूतर जाता है, कुर्सी से जामीन में उतर जाता है, जामीन से अंधकार पे चड़ जाता है व wiele सा है ये उदाहरन उसी आद्मी के लिए है अच्चा जागा और पिता घ्रने वाले करम क्याना सर्पातन होते पतन हो gap अंदर प्रकास से अंदर खार की ओर जाने वाले ब्याक्ति महराज और फ्रकास की ओर जाता है पुन्यान महाराज इस दुनिया में कोई आदमी है उंच परिवारें जनम लेते हैं राजा का परिवार में या ब्राह्मन परिवार में ग्रहपति परिवार में धनवान परिवार में जनम लेते हैं जिस परिवारें धन संपात्ति हैं जितना चाहे उतना चोना चांदी कान प जनम लिया तता उसको सुन्दर सरीर भी मिल गया कोई भी देख लिया तो प्रसंद नहों जाता है वेसे सरीर भी है खाना पीना कपड़ा लता गाड़ी सब कुछ है पेश्वोष क्रीम गोड़ीवोष शरीर सजाने वाले चीज भी है रहने का गहरधवार महल भी है अच्छे तरह पाती है कितना भी ज़ाकर यदर प्रकास करकर रख सकता है आशेस सब कुछ है लेकिन ये आदमी सरीर से पुण्य करता है एक है भीड़ा हों कि भी सरीर भी फून्य करते वानी से पुण्य करता है मन से भी पुन्ने करता है यान कि हत्या चोर विविचार भी नहीं करता है जूट चुगली गाली फालतुबाद भी नहीं करता है क्रोट गुसा नाफरत लोग लालच भी नहीं ग्रमान दाहंकार भी नहीं मित्या इस्वास पर नहीं जाता है वो सरी छोड के मरने के बाद देव स्वर्ग ने देवतां के पास जनम लेकर के बहुत सुख भोग दे एसी बात है महाराज एक आद्मी कुर्सी से और कुर्सी पे चला गया गोडा का पीट से और गोडा का पीट पे चाड़ गया हाती का पीट से और हाती का पीट पे चाहर गया महल से और महल पे चला गया यह साहिए शुखें और सुखी ऑर ही चला गया उसके कभी दुख नहीं मिल सकता है महाराज ये चार प्रकार की लोग इस संसार में हर पल दिखाई देता है महाराज गरीब व्यक्ति हैं उसका दिल में बगवान बुद्ध के प्रतिश रद्धा नहीं है खंजूस हैं एकदम लालची हैं पापी विचार हैं मित्या दृष्टी हैं दूसरों को कभी प्यार भी नहीं करता है संत लोग को लोग कुछ भी मांगेगा तू कुछ नहीं देता है गाली देखर क्या भी नहीं भागो एसे बगा देता है दोस्त लगाता है अगर दूसरा लोग दान देना सुन लिया तो उन लोग कभी दान रोक देता है वह महाराज वैसे लोग मरने के बाद अंदकार से अंदकार की ओर जाते हैं कि नरक में जयनम लेते हैं महाराज गरीब लोग के लिकी स्रट्धावान है है ब्भगवान बुध्य की पृति प्रसन रता है भगवान गुद्धी की ज्यान बहुत जानते हैं दान भी बहुत देते हैं उनका मन में स्रेष्ट विचार उप्तम विचार हैं वो कभी गुसा क्रोज भी नहीं करता है संत लोगों को या तो फिर अपना घार पे कुछ भी मांग के आ गया तुम्हों काली हाथ से फेटाता नहीं है देता है अगर संत लोग आना देख लिए तुरांट कुर्शी से उठकर सीर्जू के इज्जत करता है अगर कोई भी बोजन देगा तो सुन्म का बोजन रोकता नहीं है और दिलाने के रिकोशिश करता है महाराज वैसा अभ्यक्ति अंदकार से प्रकास की और जाके देवताओं के पास जनम लेते सुख भोगते तुम्हाराज एक धनवान भ्यक्ति है उसका दिली स्रद्धा नहीं बगवान गुद्धिक ज्यान कभी सुना नहीं सुन लिया ता भी समझेगा नहीं घंजूस है दाम पापी विचार है लालची मिद्य द्रिष्टिक मिद्य विश्वास यह दूसरों पो कोई प्यार नहीं अगर कोई संत लोग मांग के आ गया तो कुछ देता नहीं नहीं बोल के भगा देता हैं दूसरों के मदद किरगे तो वह भी रोक देता है मद्दो मद्दो कोई मतलब नहीं बेकार में चाव जाता है जन्सुरेष्ट महाराज वैसे लोग मरने के बार अंदततु प्रकास छसे अंधकार की और जाता है नारक में जनम देते है उन्य実 महाराज एक महा धनमान व्यक्ति हैं उनका दिल में श्रद्धा है बगवान बूद्दे के प्रति धारंग के प्रति संते के प्रतिश्रद्धा है खंजूस नहीं है दान भी देता है स्ट्रेस्ट उत्तम विचार है गुश्शक रोध नहीं सब को प्यार करता है संत लोगों को थथा कुछ भी मांग के कोई आ गया तो खड़ा हो कि इज़्जत करता है विकार को भी इज़्जत करता है कुछ देता है उत्तम विचार है कभी भी भोजन किसी को देगा तो उसी भोजन को कभी रोपता नहीं है जंस्रेश्ट महाराज एसे लोग मरने के बाद प्रकास से प्रकास से और जाते हैं देवतां के पास जनम लेते हैं सुंदर है ना चोत्र पदेश का नाम क्या है अगर किसी के पास साध्धा नहीं है तो कुछ भी नहीं है किसी को भी जीवन के सुंदर बनाने का एक ही चीज़ वो साध्धा है आप संदेश पूला कर कि जब तक आपका दिल में वगावन बुद्धे के पर स्रद्धा नहीं आया तब तक आप सुधर नहीं जिसने आपका दिल में वगावन बुद्धे के पर स्रद्धा उस्पान हो गया उसी दिन से आप फाप करने में डर गया हो गया ध्यान करने लगा हो गया इसलिए स्रद्धा इंपोरेंट है किसी का दिने वगावन बुद्धि प्रति श्रद्धा प्यार आ गया तो आ गया वो बच गया बच गया मतलब कुछ समय के लिए पिर स्रद्धा काताम हो सकता है इसलिए स्राद्धा सबसे महान चीज है स्राद्धा को पाने के लिए खल्लेन में पर संगत करना चाहिए धर्म सुनना चाहिए ज्यान से मनन करना चाहिए समझना चाहिए सब दिल में स्राद्धा उत्पन होता है स्राद्धा हुत्पन होने का संभाव कभी-कभी लोग आजका है कभी-कभी उनलोग बुरा हो जाता है कभी-कभी लोग बूरा है और बूरा today इसलिए आप लोग की चार जनम में से एक जनम पालिया, लेकिन आप लोग को स्रद्धा आगया, तोड़ा मोड़ा, तन्नी तन्नी को स्रद्धास लाब उठाई, उठाके कोशिश करें कम से कम ये जीवन का लाब उठाने के लिए। में आप जा कोशिश करें करें से लोग का लाब वीवन का लाब उए।